प्यारे बच्चों, नमस्कार। मैं हूँ आपकी अध्यापिका संगीता कक्कड़। आज मैं प्रस्तुत हूँ आपकी पाठ्यपुस्तक वसंत भाग दो के पाँचवें पाठ, मिठाई वाला के दूसरे भाग के साथ। तो बच्चों, मिठाई वाला कहानी में हमने एक पिता का अपने बच्चों के प्रति प्रेम भाव देखा। ये एक बहुत ही मार्मिक कहानी है। मिठाई बेचने वाला व्यक्ति अपने बच्चों को खोने के बाद हर बच्चे में अपने बच्चों को देखता था। बच्चों को बहुत ही सस्ते दामों पर चीज़ें दे देता था। वह ये सब इसलिए करता था कि बच्चे उसके आसपास रहे और उनके आसपास रहने से उसे जो खुशी मिलती थी, उसका कोई मोल नहीं था। तो आइए अब हम कुछ छोटे बड़े प्रश्नोत्तरों द्वारा इस पाठ में आई बातों को दोहरा लेते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए इन शब्दों को। पहला शब्द है
मादक, उस्ताद, स्नेहाभिषिक्त, साफा, मृदुल, स्मरण, सोथनी, आजानुलंबित, चेष्टा और अतिशय। अब देखिए एक और पंक्ति शब्दों की इनके सामने लिखी है। याद, कोमल, कुशल, घुटनों तक लंबे, स्नेह में डूबा हुआ, मस्त, पगड़ी, बहुत अधिक, पजामा और कोशिश।
आप समझ गए होंगे कि हम क्या गतिविधि करने वाले हैं।
जी हाँ, आप में से कुछ बच्चे ठीक समझे। पहली पंक्ति में शब्द लिखे हुए हैं और उनके सामने जो शब्द लिखे हैं वे उनके अर्थ हैं। आपको शब्द का सही अर्थ से मिलान करना है। तो आइए शुरू करते हैं। पहला शब्द मादक। बताइए किस शब्द से मिलान करेंगे इसका? क्या अर्थ है मादक का? मस्त, बिल्कुल सही। दूसरा शब्द देखिए, उस्ताद। इसका क्या अर्थ होता है? उस्ताद यानी कुशल, किसी काम में कुशल होना, बहुत अच्छे होना। उसके बाद शब्द है स्नेहाभिषिक्त। स्नेह आपको पता है, बच्चों के प्रति प्रेम होता है। कौन सा अर्थ होगा इसका? स्नेह में डूबा हुआ। जी हाँ। अगला शब्द है साफा। जल्दी बताइए किससे इसे जोड़ेंगे आप? पगड़ी। हाँ, साफा पगड़ी को कहते हैं। अगला शब्द है मृदुल। मृदुल करिए, इसका जोड़ा बनाइए। मृदुल, कोमल। अगला शब्द है स्मरण। स्मरण का अर्थ ढूंढिए इस पंक्ति में से। स्मरण यानी याद। चलिए आगे चलते हैं। अगला शब्द है सोथनी। सोथनी क्या है बच्चों? सोथनी का अर्थ है पजामा। आठवां शब्द देखिए, आजानुलंबित। चलिए बताइए, इसको किसके साथ जोड़ेंगे? आजानुलंबित यानी घुटनों तक लंबे। रोहिणी के बाल आजानुलंबित थे, अर्थात घुटनों तक लंबे थे। अगला शब्द है चेष्टा, उसका अर्थ क्या है? कोशिश। हाँ जी, बिल्कुल ठीक। और अंतिम शब्द है अतिशय। अतिशय यानी बहुत अधिक। बहुत अच्छे उत्तर दिए आप लोगों ने। चलिए अगली गतिविधि करते हैं। अब आप देखिए कुछ खाली स्थान हैं। मैं आपको वाक्य पढ़कर सुनाऊँगी, आपने बताना है खाली स्थान में कौन सा शब्द आएगा। तो सुनिए पहला वाक्य, मिठाई वाला सामान बेचने, फिर खाली स्थान, बाद आता था। उत्तर के लिए विकल्प सुनिए, कई सालों, कई महीनों या कई दिनों। क्या उत्तर होगा? उत्तर है कई महीनों। ठीक है, दूसरा वाक्य सुनिए, चुन्नू मुन्नू, फिर खाली स्थान, में खेलने गए थे। उत्तर के लिए विकल्प हैं स्कूल, पार्क या घर। तीनों में से कौन सा उत्तर सही है? हाँ, सही उत्तर है पार्क। चलिए अगला वाक्य देखिए, रोहिणी ने किस से, फिर खाली स्थान, मिठाई वाले को रोकने को कहा। उत्तर के लिए विकल्प हैं पति से, बच्चों से या दादी से। क्या है सही उत्तर? दादी से। बिल्कुल सही। अगला वाक्य है, रोहिणी के पति का नाम, फिर खाली स्थान, था।
विकल्प हैं राम बाबू, मोहन बाबू या तीसरा विकल्प विजय बाबू। बताइए कौन सा उत्तर सही है? उत्तर है विजय बाबू। सही उत्तर। चलिए आगे चलते हैं। अगला वाक्य, मुरली वाला खाली स्थान इंसान था। बताइए क्या भरेंगे इस खाली स्थान में? विकल्प सुन लीजिए, चालाक, भला या बुरा। बताइए कैसा इंसान था? मुरली वाला भला इंसान था। सही उत्तर। चलिए अब कुछ और बहुविकल्पीय प्रश्न हम करते हैं। पहला प्रश्न है, खिलौने वाले की आवाज से क्या होता था? उत्तर के लिए विकल्प हैं, हलचल मच जाती थी। दूसरा, सभी बच्चे दौड़े चले आते थे। तीसरा, बड़े बूढ़े भी घरों से बाहर आ जाते थे। या चौथा विकल्प, ये सभी उत्तर सही हैं। बताइए आप कौन सा विकल्प चुनेंगे? सही कहा आपने, चौथा विकल्प कि ये सभी उत्तर सही हैं। अगला वाक्य देखिए, चुन्नू मुन्नू क्या खरीद कर लाए थे? उत्तर के लिए विकल्प हैं हाथी घोड़ा, सिपाही, बांसुरी या मिठाई। क्या खरीद लाए थे वे? हाथी घोड़ा। सही उत्तर। तीसरा प्रश्न, रोहिणी बच्चों से खिलौनों के बारे में क्या जानना चाहती थी? उत्तर के लिए विकल्प हैं, कहाँ से खरीदा, दूसरा कितने में खरीदा, या तीसरा कब खरीदा, या चौथा किससे खरीदा। बताइए क्या है सही उत्तर? सही उत्तर है कितने में खरीदा। बिल्कुल सही। चौथा प्रश्न सुनिए, खिलौने वाले के गान की तुलना लेखक ने किससे की है? उत्तर के लिए विकल्प हैं नदी की लहर से, पानी की आवाज से, सागर की लहर से या हवा की आवाज से। क्या है बच्चों सही उत्तर? सागर की लहर से। उसने कहा था कि उसकी आवाज सागर की हिलोर की भांति चारों ओर पहुँच जाती थी। अगला प्रश्न देखिए, चुन्नू मुन्नू ने खिलौने कितने में खरीदे? क्या दाम था? विकल्प सुनिए,
दो रुपए में, तीन रुपए में, दो आने में या दो पैसे में? क्या है उत्तर? सही उत्तर है दो पैसे में। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। रोहिणी को मुरली वाले के स्वर से किसका स्मरण हो आया? उत्तर के लिए विकल्प हैं मिठाई वाले का, खिलौने वाले का या फेरी वाले का। तो बताओ बच्चों, क्या है सही उत्तर? उसे किसका स्मरण हो आया? खिलौने वाले का। सही उत्तर। अगला प्रश्न, विजय बाबू मुरली वाले के बारे में क्या सोचते थे? उनकी क्या राय थी मुरली वाले के बारे में? विकल्प सुनिए। अच्छा आदमी है या बुरा आदमी है या वह ग्राहकों को सामान सस्ता बेचता है या ग्राहकों को लूटता है। क्या राय थी उनकी? उनकी राय थी कि वह ग्राहकों को लूटता है। हाँ जी, चौथा विकल्प सही है। अगला प्रश्न है, रोहिणी को मुरली वाले की बातें सुनकर क्या लगा? विकल्प हैं कि वह बच्चों से बहुत स्नेह करता है या कि बच्चों से स्नेह नहीं करता या इसके जैसे कई आते जाते हैं या चौथा विकल्प महँगा सामान बेचता है। तो क्या लगा था रोहिणी को कि वह बच्चों से बहुत स्नेह करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मुरली वाला सामान बेचने क्यों आता था? उत्तर के लिए विकल्प सुनिए। वह गरीब था। दूसरा, वह पैसे कमाने चाहता था। तीसरा, बच्चों के पास रहना चाहता था। और चौथा, बच्चों से दूर रहना चाहता था। तो आपका क्या उत्तर है बच्चों? कि वह बच्चों के पास रहना चाहता था। यही सही है विकल्प। अगला प्रश्न देखिए। मिठाई वाला पहले क्या-क्या सामान बेच चुका था? विकल्प सुनिए। खिलौने और मुरली, या मिठाई और खिलौने, या सब्जी और मिठाई, या फिर फल और सब्जी। क्या उत्तर है? वह क्या बेच चुका था पहले? वह पहले खिलौने और मुरली बेच चुका था।
चलिए बच्चों, अब हम पाठ के अंत की ओर बढ़ रहे हैं। पाठ से संबंधित अब हम कुछ विशेष बातों पर चर्चा करेंगे। तो मुझे बताइए कि मुरली वाला अलग-अलग चीजें क्यों बेचता था? सोचिए, बताइए, क्या कारण था? क्या कारण हो सकता है? वह अलग-अलग चीजें बेचता था ताकि बच्चों में उसके सामान के प्रति उत्सुकता बनी रहे। बच्चों, यदि कोई व्यक्ति एक ही सामान रोज आकर बेचेगा तो बच्चे उससे आकर्षित नहीं होंगे ना, इसीलिए वह हर बार अलग-अलग सामान लाता था। चलिए अगली बात यह है कि मिठाई वाले में ऐसे कौन से गुण थे जिसकी वजह से बच्चे तो बच्चे, बड़े भी उसकी ओर खींचे चले आते थे। क्या-क्या गुण थे बताइए। हाँ हाँ, आप ठीक बता रहे हैं, बोलिए। वह मीठा गाता था, सामान बढ़िया बेचता था और उसका सामान बहुत सस्ता भी होता था। और इसके अलावा भी उसमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण गुण था कि वह बच्चों से बहुत प्यार करता था। बस यही कारण थे कि सब उसकी ओर खिंचे चले आते थे। अच्छा, अगला प्रश्न है बच्चों कि खिलौने वाले के आने पर बच्चों की क्या प्रतिक्रिया होती थी? बताइए बताइए, कैसे आते थे बच्चे? वे जहां कहीं भी होते, दौड़ते, भागते, गिरते, पड़ते, जल्दी से जल्दी उसके पास पहुंच जाते थे, क्योंकि उन्हें उसका सामान देखने और खरीदने की उत्सुकता होती थी। अच्छा, मुझे बताइए कि मुरली वाले और खिलौने वाले दोनों में क्या समानता थी? कुछ तो समानता थी, तभी रोहिणी उसको पहचान सकी। उसके बात करने का ढंग वही था, गाकर सामान बेचने का ढंग वही था और सबसे बढ़कर बच्चों से स्नेह करने का उसका ढंग भी वही था, इसीलिए रोहिणी ने उसे पहचान लिया। अगला प्रश्न है कि मिठाई वाला रोहिणी की बात सुनकर भावुक क्यों हो गया? बताओ, आपके विचार से ऐसा क्यों हुआ होगा?
इसका कारण है कि आज से पहले कभी भी किसी ने उसके बारे में जानने की कोशिश नहीं की थी, ना ही उसके प्रति हमदर्दी जताई थी, जैसा कि रोहिणी ने किया। इसलिए वह उसकी बातें सुनकर भावुक हो गया। और फिर उसने अंत में कहा था, अब इस बार मैं पैसे नहीं लूँगा। इसका क्या कारण था? इसका भी यही कारण था कि रोहिणी के घर आकर उससे और दादी से बातें कर कर उसे बहुत अपनापन महसूस हुआ, जैसा कि पहले कभी नहीं हुआ था। उसके मन में जो दुख था, वह उन्हें बताकर उसके दिल का बोझ हल्का हो गया। उसे लगा जैसे किसी अपने ने उससे बात की हो। इसीलिए उसने बच्चों को मिठाई दी और पैसे लेने से मना कर दिया।
तो बच्चों, पाठ समाप्त करने से पहले हम इस कहानी के मूल तथ्यों पर विचार कर लेते हैं। पहला है, मिठाई वाला कहानी एक उद्देश्यपूर्ण रचना है। कहानीकार बताना चाहता है कि किसी दुखद घटना के होने पर घुट घुट कर मरने की अपेक्षा जीवन के लिए नए रास्ते की तलाश करनी चाहिए। मानव सेवा को आदर्श के रूप में अपनाकर हम अपने जीवन को सार्थक बना सकते हैं। हम दूसरों के दुख को दूर करके उन्हें सुखी बनाकर अपने सुख को भी बढ़ा सकते हैं और दुखों को और कष्टों को कम कर सकते हैं। और दूसरी महत्वपूर्ण बात है, रोहिणी फेरी वाले से पर्दे में रहकर बात करती है। ऐसा क्यों? क्योंकि हमारे देश में पुराने समय में और कई जगह पर अभी भी औरतें पराए लोगों से पर्दा या घूंघट करती हैं। ये सही है या गलत? बताइए, आप अपने विचार बताइए। मेरे हिसाब से ये सही नहीं है, क्योंकि यदि औरत और पुरुष को समान अधिकार हैं तो औरतों के लिए ही पर्दा क्यों? सोचिएगा इस पर ज़रूर। चलिए, अब यह पाठ समाप्त होता है। मैं चलती हूँ, फिर मिलेंगे। नमस्कार।